खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए यानि आज के मैच में क्यों यह पात कहीं जा रही है और जानकारी के मेरे साथ मेरे सयोगी कुंतल चक्रवर्दी जुड़ गए है कुंतल क्या है यह खबर पूरी लेकिंगे विश्व काप में जब शिकरदवन की इंजिरी हुई उसके बाद सुत्रों के मुताब विराट कोली चाहते थे कि स्वेया शायर खेले या फिर ऐसा कोई खिलारी केले जो की एक्स्पीरियंस है लेकिन रवी शांस्त्री जो है कोच रवी शांस्ती बहुत ही मतलब एक ऐसे मतलब कोच है ज्योंकि रिशाफ पंद को चाहते है और उनको लगता कि रिशाफ पंद एक बड़ा मैच में रहा है लेकिन इस तरह के मंच में इतना इस प्लेयर कितना अच्छा करेंगे इस बात में इस बात को लेकर उतना मतलब कॉन्द नहीं थे विराट कोली सु आपके आउट हो गए डीप मीडविकेट पे तभी विराट कोली बैलकीनी में आया और सीधा अपने फ्रस्टेशन दिखाया रवी शास्थी को आप देखे होंगे विज्वल तो सीधा बात था और रवी शास्थी के सामने इस तरह के फ्रस्टेशन दिखाना और इसमें जो क्रिकेट के जानका रहा हूँ जो बीची सीए के अंदर जो बैठा है सबको लग रहा है कि विराट कोली खुश नहीं ते जिस अंदाज के दिशाप बड़ी बात कह रहे हैं कुंतल यहां से बड़ी जानकाली दे रहे हैं टीम मेनेजमेंट के सूतरों के वाले से खबर दे हैं कि विराट कोली नहीं चाहते थे कि रिशब पंथ टीम में आए जब शिखर दवन को चोट लगी कोई और खिराडी शेयर सहीर जैसा खिराडी टीम में आए लेकिन रवी शासरी ने रिशब पंथ को प्रिफर किया क्या कहना चाहेंगी इसका वीरुपाजी यह क्यों यह आ मैं उस पर कमेंट करूँ क्योंकि कई बार सूतर होते नहीं है हम लोग शेयर सेयर बेटर किलाडी नहीं थे नहीं थे विराट रिशब पंथ जो मैच विनरे जो उन्होंने खेल दिखाया अपना टेस्ट मैच और T20 में मुझे लगता है कि उनकी जंगें होनी चाहिए इस टीम पर शेयर तो लंडन में थे ना उस तेम पर लेकिन ये चोट लगी और उस वक्त तयारी तो देगे कोई कहीं भी हो से क्या फरक पड़ता है सेलेक्टरों ने किसको चुना रिशब पंत को चुना चाहिए का अप्तान खुश थे या नहीं थे अंत में तो रिशब पंत खेले तो मैं मुझे लगता है कि शायद विराठ कोली को खुद बोलना चाहिए इस टॉपिक पर अगर वो खुश नहीं थे अगर खुश थे तो फिर हमें शायद इस पर चर्चार नहीं करने चाहिए